अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज बनाएंगे बहुत ही मज़े का पास्ता, Rangeen Seviyan, और ये रिक्वेस्टेड रेसिपी है, स्पेशली डेडिकेटेड है ये मिसेस उमर को, और मेरी बहुत ही प्यारी सब्सक्राइबर हैं, उनके लिए आज जनाब ये रेसिपी बना रहे हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोग भी इंजॉय कीजिएगा। चले जनाब स्टार्ट करते हैं बहुत ही मज़े की रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम लोग ले लेंगे एक कढ़ाई और उसमें लेंगे एक लीटर दूध। फुल क्रीम दूध है ये, नॉर्मल जो हम घरों में यूज़ करते हैं। इसको जनाब अच्छे से गर्म करते हैं और इसमें जब थोड़ा सा दूध गर्म हो जाए तो एक कप जो है शुगर काफ़ी है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन ये एक लीटर दूध के लिए एक कप चीनी काफ़ी है। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जब चीनी मेल्ट हो जाए और अच्छे से दूध जो है थोड़ा गर्म हो जाए तो फिर नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। साथ ही रिक्वेस्ट है जनाब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें। Thank you so much. और यहाँ पे ऐड करेंगे हम लोग पास्ता सेवैयाँ, कलरफुल सेवैयाँ, बहुत ही मज़े का ये एक डेजर्ट तैयार होगा और क्विकली मीठा है। आप पार्टी में शामिल करें, आप नॉर्मल आप टी टाइम स्नैक्स में अगर कुछ दिल करे मीठा खाने का तब भी आप ट्राई कर सकते हैं। सेवैयाँ बहुत अच्छी सी जो है यहाँ पे गल रही हैं दूध के साथ। तो इस ये पॉइंट पे जब लगे कि गल चुकी हैं तो हम लोग ऐड करेंगे इसमें दो चम्मच कस्टर्ड। स्ट्रॉबेरी का कस्टर्ड जो है वो पिंक कलर इसके लिए आइडियल है, बहुत ज़बरदस्त लगेगा क्योंकि कलरफुल सेवैयाँ हैं तो नॉर्मली वो थोड़ा थोड़ा पिंक कलर होगा। तो दो चम्मच हम लोग जो है वो कस्टर्ड पाउडर के ऐड करेंगे उसकी थिकनेस के लिए, ताकि जो हमारा एक ज़बरदस्त सा जो हमें लुक चाहिए, जो थिकनेस चाहिए, दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर काफ़ी है। अच्छे से जनाब इसे पानी के साथ मिक्स कर लेंगे, कोई लम्स ना रहे। और सेवैयाँ बिल्कुल डन है, गल चुकी हैं, तब आपने ऐड करना है। अब हम लोग चम्मच हिलाते जाएंगे और जो कस्टर्ड का मिक्सचर है वो डालते जाएंगे और हिलाते जाएंगे ताकि कोई गुठली, कोई लम्स ना बने, वरना हमारा जो मीठा है वो बिल्कुल एक किस्म का ख़राब हो जाएगा। चम्मच आपका रुकना नहीं चाहिए और नॉर्मल हीट में हम लोग बना रहे हैं। सेवैयाँ हमारी डन है और ये जो मिक्सचर है ये डाल के कस्टर्ड पाउडर का हम लोग तीन से चार मिनट बनाएंगे और इनफ, ये रेडी है। फ्लेम ऑफ कर देंगे, ठीक है। इसको ठंडा करते हैं और फिर बताते हैं क्या करना है।
ये देखें जी, मैंने फ्लेम ऑफ़ कर दिया है और इसको नॉर्मल मैंने जो है ठंडा कर लिया है रूम टेम्परेचर पे। और एक डिब्बा क्रीम का डालेंगे। अगर आपके पास क्रीम अवेलेबल है किसी भी ब्रांड की जो आप यूज़ करते हैं आप डाल लें। एक क्रीम का डिब्बा इसके लिए एक लीटर दूध के लिए काफ़ी है। और ये ठंडा करके हम लोग डालेंगे और इससे इसकी थिकनेस बिल्कुल बाज़ारी जिस तरह के हम लोग बेकरियों से लेके मीठे खाते हैं उससे भी ज़बरदस्त इसका टेक्सचर बनेगा। और इसकी गार्निश के लिए बना लेंगे हम लोग जेली। जेली मैंने ली है बिल्कुल रेड कलर की, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में ली है, उससे इसकी जो गार्निश है वो अमेजिंग होगी। एक कप पानी लिया है और जब बबलिंग स्टार्ट हो तो हम लोग जो जेली का पैकेट है वो डाल देंगे। एक कप पानी में बहुत अच्छी जेली जो है वो बन जाएगी। सिंपल आप कोई भी जेली बनाएं, तरीका यही है। एक कप पानी जब बबलिंग स्टार्ट हो तो आप पैकेट ऐड करें और पाँच मिनट तक उसको तेज़ आंच पे पकाएंगे हम लोग। फुल बबलिंग देखें और ये देखें जेली हमारी रेडी है। एक ट्रे में निकाल लें आप। अगर आपने शेप्स बनानी है तो आप छोटे बर्तन में डालें, लेकिन मुझे शेप्स नहीं बनानी, मुझे एक लेयर लगानी है, तो इसलिए मैंने बिल्कुल बड़ी ट्रे में डाला है कि मैं कट करके इसके छोटे छोटे पीसेस बना लूँ। मुझे गार्निश करनी है राउंड में। तो अगर आपको मोटे वाली जेली चाहिए, आपने कोई शेप्स बनानी है, तो आप छोटी ट्रे में नहीं, आप बिल्कुल एक प्लेट में डालें, मोटी लेयर में इसको जमाएं तो बहुत अच्छी बन जाएगी। मैंने एक पिछली मीठा डाला था, उसमें मैंने जेली बड़ी वाली बनानी सिखाई थी, तो आप वो भी जाके देख सकते हैं। यहाँ पे ट्रे में मैंने डाल लिया अपना पास्ता, कलरफुल सवैयाँ। देखिए कितनी प्यारी थिकनेस है और बहुत ही आला इसका टेस्ट है। यहाँ पे जनाब पूरा जो आप अपना बॉल ले लें जिसमें भी आप सर्व करना चाहती हैं, उसमें आप पास्ता ऐड करें और जो जेली हमने तैयार की है उसकी एक राउंड शेप लगा दें। इसमें आप दो तीन तरीक़ों से इसकी गार्निश कर सकते हैं। सारी जेली को एक साइड पे लगा सकते हैं। कुछ आप नट्स ले लें यहाँ पे, बादाम, अखरोट, पिस्ता, ये तीनों चीज़ें जो हैं मैंने बारीक क्रश की हैं। एक लेयर जेली की लगाएंगे हम लोग और एक लेयर हम लोग नट्स की लगाएंगे। अमेजिंग टेस्ट, अमेजिंग लुक, बहुत ही ज़बरदस्त सा मीठा, दावत के लिए, पार्टी के लिए आइडियल मीठा है और इसका एक एक बाइट बहुत ही क्रीमी और बहुत ही मज़े का बना है। तो इसको ज़रूर ट्राई करना है आप लोगों ने स्टेप बाय स्टेप और कमेंट में बताना है कि कैसा बना है। थैंक यू सो मच आप सबके साथ का, और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।